वक्त की सबसे बड़ी खबर है कि सीबीएसई 12वीं की परीक्षाएँ रद्द कर दी गई हैं। इम्तिहान तो रद्द हो गए, लेकिन अभी भी चुनौती बाकी है। और इसी सब पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ दिल्ली के शिक्षा मंत्री मनीष सिसोदिया सीधे जुड़ रहे हैं। हमारी संवाददाता निधि हैं वहां पर, माफ कीजिएगा, हमारी संवाददाता अंजलि हैं वहां पर। Anjali Singh, over to you.
जी, आपको सीधे बात कराते हैं दिल्ली के उपमुख्यमंत्री और शिक्षा मंत्री मनीष सिसोदिया से। आ, सर, बहुत बहुत स्वागत है आपका। और सबसे पहले तो आपकी मांग थी सीबीएसई की परीक्षाएं रद्द कर दी जाएं, बारहवीं की भी। आ, इस पर प्रतिक्रिया सरकार के फैसले पर।
इस फैसले पर अच्छा लगा है कि देश के डेढ़ करोड़ बच्चों के हित में फैसला हुआ है, उनके स्वास्थ्य को ध्यान में रखते हुए, उनके बच्चों की चिंता, बच्चों के पेरेंट्स की चिंता। और सबसे बड़ी बात यह थी कि बारहवीं क्लास के बच्चों के लिए ये जो बारहवीं क्लास थी लगातार आगे बढ़ती जा रही थी, खत्म होने का नाम नहीं ले रही थी। तो अब कम से कम उनके लाइफ में अनिश्चितता खत्म हो गई है, वो एंग्जाइटी खत्म हो गई है कि अब हम अपने पिछले दो या तीन साल जो भी सीबीएसई फॉर्मूला निकालेगा उसके बेस पर हम पास हो जाएंगे। तो ये एक अच्छा डेवलपमेंट है और इसका हम लोग पहले से मांग कर रहे थे कि एग्ज़ाम कराने की जिद बच्चों के ऊपर भारी पड़ेगी।
आ, आपने फॉर्मूले की बात की, अब अगला सबसे बड़ा सवाल तो यही खड़ा है सामने कि बारहवीं की परीक्षा बिल्कुल आम नहीं होती, बच्चों का भविष्य निर्भर करता है। प्रक्रिया क्या होनी चाहिए? आप हर बात पे फॉर्मूला देते हैं, इसके लिए भी एक फॉर्मूला है?
नहीं, हमने सेंट्रल गवर्नमेंट को कहा हुआ है कि जब एजुकेशन मिनिस्टर्स की मीटिंग हुई थी तो कई राज्य तो इसके लिए तैयार थे कि हम बच्चों के एग्ज़ाम कराने को तैयार हैं, पर हमारी तरफ से इसीलिए कहा गया था कि हमारे पास ये बच्चा पहली बार नहीं आया है, ये बारह साल से बच्चा है और हम जानते हैं कि वो पढ़ने में कैसा है। हम उसके बहुत सारे एग्ज़ाम ले चुके हैं, हम उसके बहुत सारे छोटे छोटे बड़े बड़े टेस्ट ले चुके हैं, प्रैक्टिकल करा चुके हैं, उसका ओवरऑल कंडक्ट, उसका ओवरऑल नॉलेज बेस हमारे पास में है। ये कोई पहली क्लास का बच्चा नहीं है जो अभी आया और हमें उसके बारे में पता नहीं है। तो एजुकेशन सिस्टम के पास बारह साल से कम से कम वो बच्चा है, तो उसके पास्ट परफॉर्मेंस को आधार बनाएं, हिस्टोरिकल रेफरेंसेज लें। टू बी प्रिसाइज, हम दसवीं, ग्यारहवीं, बारहवीं के uh, परीक्षाएं हुई हैं, इंटरनल एग्जाम्स हुए हैं, उसके प्री बोर्ड्स हुए हैं, प्रैक्टिकल्स किए हैं, उसने बहुत सारे असाइनमेंट सबमिट किए हैं। इन सब के बेस पर उनको वेटेज देते हुए फॉर्मूला निकाला जा सकता है और मुझे लगता है वो कहीं ज़्यादा बेहतर होगा बनिस्बत तीन घंटे की एक परीक्षा के।
हालांकि बच्चों की इस पर मिली जुली प्रतिक्रिया मिल रही है, कुछ लोगों का कहना है कि वो एग्जाम देना भी चाहते थे, तो उसका भी प्रावधान है, लेकिन आपको लगता है कि कई बार प्री बोर्ड या मिड टर्म में उतना अच्छा बच्चे परफॉर्म नहीं करते जितना मेन बोर्ड्स में करते हैं?
बिल्कुल होता है, और खासतौर से जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम देने वाले बच्चे हैं, जो जेईई की तैयारी करते हैं या नीट की तैयारी करते हैं, उनके सामने ये चैलेंज होता है कि वो अपनी कॉम्पिटिटिव एग्जाम पे ज़्यादा ध्यान देते हैं और वो फिर अपने जो इंटरनल्स वगैरह हैं उसको थोड़ा कंप्रोमाइज़ कर लेते हैं। तो इसीलिए हमारी जो मांग थी और वो मानी भी है सीबीएसई ने कि बच्चों को ऑप्शन दिया जाएगा कि अगर आप अपने हिस्टोरिकल परफॉर्मेंस पर पास होना चाहते हैं तो वो है। मेरा मानना है कि लगभग 80 परसेंट पचासी परसेंट बच्चे ये सिस्टम अडॉप्ट करेंगे। 10 या 15 परसेंट, बीस परसेंट मैक्सिमम बच्चे ऐसे होंगे जो चाहेंगे कि नहीं हमें एग्जाम देना है। तो अचानक आपके जो डेढ़ करोड़ बच्चे थे वो कुल मिला के अब बहुत छोटी संख्या रह जाएगी।
उससे आपका चैलेंज कम है। दूसरा, आप अभी उस बच्चे को एक रिजल्ट देते रहो, उस रिजल्ट के बेस पे वो आगे बढ़ सकता है। उसको अपने रिजल्ट इंप्रूव करना है, जो 20 परसेंट भी रह जाएंगे जिनको अपने को इंप्रूव करना है, उनके पास भी कम से कम बारहवीं क्लास खत्म हो गई, अब उनके पास ये ऑप्शन है कि वो अपने रिजल्ट सुधारना चाहते हैं तो सुधार सकते हैं, ये ऑप्शन है उनके पास में।
जी। जो मीटिंग हुई थी शिक्षा मंत्रियों के साथ, उसमें जो दो प्रस्ताव दिए गए थे उस पर आप लोग बहुत ज्यादा अग्री नहीं कर रहे थे, तो आपको लगता है पीएम के स्टेप इन करने से क्या ये फैसला बदला है?
मैंने दो प्रस्तावों पे रिएक्शन किया था कि प्रस्ताव ऑप्शन वन, ऑप्शन टू, तो मैंने उनको ये कहा था कि ऑप्शन जीरो भी रखिए। ऑप्शन जीरो ये है कि एग्जाम मत करिए और बच्चों को ऑफर करिए कि अगर जो अभी ये कर रहे हैं कि अगर कोई बच्चा फिर भी कहता है मुझे अपना रिजल्ट सुधारना है, तो ये बात तो पहले से हो जानी चाहिए थी। यहाँ पर मैं ये जरूर कहूंगा कि अब लगातार दूसरा साल है हम कोविड की वजह से इस तरह के डिसीजन ले रहे हैं और ये नी जर्क रिएक्शन में लास्ट मिनट पे जाके लेने पड़ रहे हैं। मेरा सेंट्रल गवर्नमेंट से, सीबीएसई से और देश के और राज्यों के बोर्ड से और उनके सरकारों से भी निवेदन है कि ये बारहवीं की क्लास हर साल हमारे सामने आके खड़ी होगी और कोविड कम से कम जिस गति से वैक्सीनेशन चल रहा है और जिस गति से थर्ड वेव की भी बात की जा रही है, अभी जाने वाली चीज नहीं दिख रही है कि ये अब बस हो गया, अब अगले साल नहीं आएगा। तो इस साल का तो हमने जो करना था अब कर लिया और अब थोड़े बहुत दिन में इसके फॉर्मूला और ये सब भी डिक्लेयर हो जाएंगे। अगले साल की तैयारी भी हमें अभी से करनी चाहिए। अभी जो बच्चे ग्यारहवीं पास करके बारहवीं में आ रहे हैं या नौवीं पास करके दसवीं में आ रहे हैं, उनका बोर्ड परीक्षा एक साल बाद किस तरीके से होगा उसका फॉर्मूला हम अभी से बना के रखें। तो एक साल हमारे पास में है पूरा, हम उस बच्चे के साथ लगातार एंगेज करके, अब इसका तो जो होना है हो गया, आपने डिसीजन ले लिया, हमने मांग कर ली, सब मान ली गई मांग, आ, लेकिन अब अगले साल के बच्चों के लिए हमें अभी से तैयारी कर देनी चाहिए। ऐसा ना हो कि अगले मार्च अप्रैल में बैठ के, मई जून में बैठ के हम फिर से इसी तरह की कोई डिसीजन ले रहे हों, हेस्टी डिसीजन, जिसमें कोई बच्चों को पता नहीं है, जिसमें टीचर्स को पता नहीं है। एक साल है हमारे पास, एक साल की तैयारी अभी से शुरू कर दें। कोविड अभी कम से कम आज जो सिनेरियो दिख रहा है, अगले साल भी हमारे सामने चुनौती ऐसी रहेगी कोविड के कारण, ऐसी नहीं रहेगी, इससे दस परसेंट रहेगी, लेकिन पुराने दौर के परीक्षाओं से हम बाहर निकल सकते हैं इस बहाने से, आज हम अगर डिसीजन ले लें तो।
आ, सर, आपने जैसे अगले साल की तो बात की, आगे की बात करें तीसरी लहर में जो संभावना जताई जा रही है, कहा जा रहा है कि बच्चे ज्यादा इफेक्टेड हो सकते हैं, ऐसे में दिल्ली सरकार क्या तैयारी कर रही है और अभी कोरोना के हालात बेहतर हैं तो स्कूलों को लेकर आप क्या सोच रहे हैं, क्या स्कूल खुलने की कोई भी संभावना है इस साल में?
इस साल के बारे में तो कहना मुश्किल है, अभी इसका, अभी तो ये सब रिजल्ट वगैरह निकल आए और बच्चों के अगले साल में प्रमोशन हो जाए। इस बीच में वैक्सीनेशन भी हम लोग दिल्ली में काफ़ी तेज़ी से करा रहे हैं, तो एक आध महीने बाद, एक डेढ़ महीने बाद ही इसका आकलन किया जा सकता है कि स्कूल खुल सकते हैं कि नहीं खुल सकते। थर्ड वेव की भी बात की जा रही है, आपने बोला थर्ड वेव की तैयारी हमारी ज़ोरों पे है। पिछले दो वेव्स में जो दिल्ली में शॉर्टकमिंग्स दिखी उनको दूर करना है और साथ साथ ये एंटिसिपेट करके चलना है कि ये कितनी डेडली हो सकती है या इसमें क्या ज़रूरतें पड़ सकती हैं, उसको लेके हमारी टीम्स काम कर रही हैं।
और इसके साथ ही ये फैसला जो सीबीएसई का आया, इस पर कई राज्यों की ओर से मांग रखी गई थी, कई शिक्षा मंत्रियों की ओर से मांग रखी गई थी कि ना कराए जाएं। हालांकि कल जब ये फैसला आया तो कांग्रेस क्रेडिट ले रही है। कांग्रेस का कहना है कि प्रियंका गांधी, राहुल गांधी की मांग पर ऐसा हुआ। आम आदमी पार्टी और दिल्ली सरकार क्रेडिट लेना चाहती है।
मुझे लगता है बच्चे सबके हैं। मैंने यही रिक्वेस्ट किया था कि हम अगर शिक्षण संस्थाओं के गुलाम बन के सोचेंगे, एक तरफ एजुकेशन का एडमिनिस्ट्रेशन है, वो कहता है साहब पूरे साल पढ़ाओ और बाद में तीन घंटे का एग्जाम लो और उससे पास कराओ। तो अगर हम एडमिनिस्ट्रेटर बन के सोचेंगे, अगर हम शिक्षा संस्थाओं के प्रमुख बन के सोचेंगे तो हमें एग्जाम मजबूरी लगता है। अगर हम पेरेंट बन के सोचेंगे तो कोई पेरेंट नहीं चाहता, वो कांग्रेस का पेरेंट हो, बीजेपी का पेरेंट हो, आम आदमी पार्टी का पेरेंट हो। तो मैंने रिक्वेस्ट किया था कि पेरेंट्स बन के सोचें और मुझे खुशी है कि डिसीजन बच्चों के पक्ष में हुआ। सब क्रेडिट लें इसका, अच्छी बात है।
बच्चों के एग्जाम कराने की जहां तक बात करें, एक छोटी बच्ची का वीडियो आपने देखा होगा जो जम्मू से वायरल हो रहा है। उसने प्रधानमंत्री से अपील की कि बहुत ज़्यादा होमवर्क होता है बच्चों के लिए, जिस पर वहां पर कहा गया है कि 48 घंटे के अंदर एक शिक्षा नीति बनाए। ऑनलाइन क्लासेस का जो फॉर्मूला चल रहा है कोरोना के समय में, दिल्ली सरकार ऐसा कुछ सोचे कि बच्चों पर बोझ ना पड़े, क्योंकि ऑनलाइन क्लासेस के जरिए ज़्यादा काम दिया जाता है बच्चों को।
नहीं, ऑनलाइन क्लासेस देखिए अचानक आई हुई चीज़ें हैं, उसकी कोई पहले से सरकारों की किसी भी तैयारी नहीं थी। धीरे धीरे टीचर्स सीख रहे हैं, सरकारें सीख रही हैं, अचानक आ गया कि भाई अब स्कूल बंद, ऑनलाइन क्लासेस कराइए। तो हम लोग भी कोशिश कर रहे हैं अपने टीचर्स की ट्रेनिंग और इन सब के लिए। और पिछले साल हमने सक्सेसफुल ऑनलाइन ईयर चलाया, आ, लेकिन ऑनलाइन क्लास फिजिकल स्कूल का ऑल्टरनेट नहीं है अभी के व्यवस्था में। आज जो शिक्षा व्यवस्था है, या तो हम अपनी बुक्स चेंज करें, अपने पूरे लर्निंग आउटकम्स चेंज करें और इन्वॉल्वमेंट हो सकती है, ऑनलाइन स्कूलिंग हो सकती है, आ, लेकिन उसके लिए फिर हमें पूरा पैटर्न बदलना पड़ेगा। और आज कोविड हमें सिखा रहा है कि हम अपने पूरे पैटर्न्स में अपनी किताबों को भी देखें, अपने सिलेबस को भी देखें, अपने पढ़ाने के तरीके, परीक्षा लेने के तरीके, इन सबको बदलें। और अगर हम बदलने को तैयार हो जाएं तो ये भी संभव है।
एक सवाल आखिरी ये कि आप जो बच्चे अब 12वीं, जिस वो जाहिर सी बात है उनके एग्जाम कैंसिल हो गए, लेकिन जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे थे या जो अपने पसंद के कॉलेज में, दिल्ली यूनिवर्सिटी में, बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटीज में जाना चाहते थे, शिक्षण संस्थानों से आप क्या कहना चाहते हैं, सिलेक्शन प्रक्रिया क्या होनी चाहिए, और उन बच्चों को क्या कहना चाहते हैं जो अपने पसंद के कॉलेज में एडमिशन लेना चाहते थे अब संशय में हैं?
नहीं, अब जब एग्जाम के रिजल्ट्स आ जाएंगे 12वीं के, मतलब जो 12वीं का पूरा ओवरऑल असेसमेंट होके उसका रिजल्ट्स आ जाएंगे, तो जहां मेरिट के बेस पे एंट्रेंस होता था वहां के लिए तो कोई दिक्कत ही नहीं है।
जहाँ कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशंस के बेस पे होता था उन्होंने कुछ करा लिए हैं और जैसे ही हालात नॉर्मल हों वो दोबारा भी करा सकते हैं या और कोई तरीका निकाल सकते हैं। वो आजकल टेक्नोलॉजी बहुत एडवांस है, तो अभी तो सब चीज़ें होल्ड पे रखी गई हैं, होल्ड पे ही रखनी चाहिए। लेकिन अगर हालात नॉर्मल होते हैं तो जैसा सीबीएसई ऑप्शन दे रहा है कि हम अपने बच्चों को कहेंगे कि वो अगर अपना एग्ज़ाम देना चाहते हैं अपना रिजल्ट इम्प्रूव करने के लिए, वैसे ही एक समय आएगा जब कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स भी कराए जा सकते हैं।
और बच्चों के लिए कुछ कहना चाहेंगे आप जो अभी असमंजस वाली स्थिति है?
बच्चों के लिए बच्चों के लिए मैं ये कहना चाहता हूँ कि जो मेरिट वाले यूनिवर्सिटीज़ हैं, जो आपके एग्जामिनेशन ट्वेल्थ के रिजल्ट के बेस पर आपको एडमिशन देते थे, उनके लिए तो आसान हो गया है, अब आपका असेसमेंट का रिजल्ट आ जाएगा। और जहाँ कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स हैं उनकी तैयारी करते रहिए। आई एम श्योर कि कोई ना कोई ऐसा तरीका और कोई ना कोई ऐसा समय ज़रूर आएगा जब आपको अपनी तैयारी का एग्ज़ाम देना होगा।
हमसे बात करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया दिल्ली के शिक्षा मंत्री और उप मुख्यमंत्री, जिनका साफ तौर पर कहना है कि समय को देखते हुए सरकार का ये फैसला बिल्कुल सही है और क्रेडिट जो भी लेना चाहे वो ले सकता है।
ABP News आपको रखे आगे।